तो सबसे पहले में आपको इसके हिस्स्वी के बारे में एक्स्प्लेनेशन देना चाहूंगा 1897 में एक साइंटिस्टा नाम है इस दही निगाए इसी ही निगाए ने संट्रियोल को डिसकवर किया यह आपने इमसी क्यूस के लिए याद रखना है पिर 1971 में एक दूसा साइंटिस्ट नाम इजल फॉल्टन यह आके इसके स्ट्रुक्चर के बारे में हमें एक्स्प्लेनेशन देता है कि इसका स्ट्रुक्चर किसने कौन सा साइंटिस्ट है जिसने इसी स्ट्रियोल का स्ट्रुक्चर इक्स्प्लेन किया है वो है Fulton और हीनी गाई ने इसको डिसकोवर किया था इन्होंने जस्ट डिसकोवर किया वाइल स्ट्रक्श्रल इक्स्प्लेनेशन इसी Fulton ने हमें दिया इसको बाता है या सायां मैक्रोप होता है उसका लिंद के बारे स्टक्रि में विरकोष्ट कोता है पर इसका लिंद के बारे में पुछे तो मािक्रो को है है माडियutable स्थोन तो इसका लेंध होता है जिरो पॉाइंट्री से लेकर 0.5 माइकरोन मेटर तक यह लाउ होता है अगर आपसे कोई कोई मेटर के बारे में बूचे तो इसका डाईमीटर है zero point two माक्रोन में यह इसका diameter है और यह इसका length है माइडिया स्टूड़ डामेटर इसका 0.2 micron meter है जबके इसका length कितना है 0.3 से लेकर 0.5 micron meter इसका length है हम अगर हम इसके occurrence के बारे में पड़े वो कौन से cell होंगे जिसमें यह centriol present होगा वो कौन से cell होंगे जिसमें यह absent होगा तो my dear students they are present in animal cell यह animal cell में भी मौजूद होगे इसके इलावा अगर हम lower plants में देख उसमें मौजूद होगे जबके higher plants में यह absent होते हैं सोरे LG जदने भी हमारे पास LG है उस LG में यह मौजूद होता है except except real LG वो वह वाहिद LG है जिसमे my dear students इस संट्रियोल absent है माइडिया स्ट्रियोल अगर हम इसके composition के वारे में देखे कि इस संट्रियोल किस चीज़ से बना होता है तो यह बना होता है प्रूटीन से लिपेट्स है इंजाइम से इसमें कौन से प्रूटीन मौजूद है लिंकर प्रूटीन यह लिंकर प्रूटीन एक सिंगलेट है माई डियर स्टूडेंस दूसरा डूपलेट है और तीसरा ट्रिपलेट है सिंगलेट हम एक यूट्यूब को कहते हैं यह सपोज है मैंने पास एक यूट्यूब है यह एक यूट्यूब है डूपलेट हम तूटूब को कहते हैं यह सपोज है एक ट्यूब यह और दूसरा टूब यह है, जबके triplet tri main three, तो triplet यह triplet, हम फंक three tubes को कहते हैं, यह एक tube हुआ, यह हमारा पास दूसरा tube हुआ, और तीसरा tube, तो इसमें ना तो singlet होता है, ना droplet होता है, जबके इसमें triplet होता है, अगर आप देखें तो three, sorry, three, 3 टूब यहां पे 3 त्री त्थूब यहां पे 3 यहां पर ये हैनी इस में triplet 3 घूब मौज़ूद है तो मैड़ीर स्टूरंस तो वे नाइन माइक्रोटूबुल यहां पर ये सारा इस हूं माइक्रोटूबूल है और एक एक मैडbak आईस्टूरंद हमारे पास triplございます जब ये 9 माइक्रो टूबूल 1,2,3,4,5,6,7,8,9 यानि जब 9 माइक्रो टूबूल माइडिया स्टूडन्स कम्बाइन हो जाते हैं ट्रिपलेट 1,2,3 यानि इसमें 3 होंगे और एजा होड ये 9 होगा 1,2,3,4,5,6,7,8,9 और जबके एक एक में फिर फर्दर 3 होंगे 1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3 तो माइडिया स्टूडन्स विन 9 माइक्रो टूबूल्स जब 9 माइक्रो टूबूल्स ट्रिपलेट ट्रिपलेट कमबाइन हो जाते हैं विद डेहल पॉप लिंगर टूबूटी की मदद से लिंगर टूबूटी मा testim की मदद सैंज़ से 10 माइकरो ट्यूबूल्स ट्रिपलेट कमबाइन हो जाते हैं है इससे रोड लाइक या साइब बनता है माई डीया स्टूटन्स जिसको हम सुन्ट्रियोल के तहेया तो फ़न के भारे नह荏ंज जब हीसुड़ होती है साथ बिल्कुलर्स के येび symbi celebrate आत्स हो Les होता है एक संट्रियोल यहां पर आ जाता है और एक संट्रियोल यहां पर यानि दो संट्रियोल बिल्कुल एक दूसे के अपुजट पे अपुजट पॉल्स पर आ जाते हैं तो इस से मार्डिया स्टूडंस यहां पर क्रोमोसों भी मुझूद होते हैं इसी स्पेंडल फाइबर की मतद से इसी स्पेंडल फाइबर की मतद से ये बिलकुल क्रोमोसोम को सिपरेट कर देते हैं एक क्रोमोसोम ये और दूसरा ये तो माइडियर स्टूडंस डियूरिंग सिल डिविजन के दोरान संट्रियोर्स मुवस्ट तु दा अपुजट पॉल यह बिलकुल अपुजट पॉल्स पे आ जाते हैं दूसे के अपुजट साइज पे आ जाते हैं और इसी स्पिंडल फाबर की मदद से माइडियर स्टूडंस यह क्रोमोसूम को सिपरेट करते हैं इसके इलावा इसका मेंड फंक्शन ही भी है कि यह सीलिया और फ्लेजला की फार्मेशन में हिल्प देता है यह इसका स्ट्रॉक्चर है यह जो संटर में आपको स्पेरिकल ला फमरा इस होता है जिसको हम सपोर्ण के थे माइडियर स्बीक्ट फि इसकी स्पोर्ट से फिरफर यह ट्रिपलेट आराईज शोटे है माइडियर स्टूडन्स इस लेंकर प्रूटीbels एक यह राग स्क्रच्टर एक को तरफ इस तरह से ढिकार देगा so my dear student that's all about certioles if you like my videos then subscribe my youtube channel and also press the bell icon to get more and new video thanks a lot